के पहले हम पहले तो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा जारी जो विज्ञापन है उस विज्ञापन का ही पहले पोस्टमार्टम करते हैं, फिर ये देखते हैं कि विज्ञापन में क्या है और उस आधार पर ही हमें कुछ कहना चाहिए या हमें किसी प्रकार का आपको ये बताना चाहिए कि नहीं क्या मान्य है क्या मान्य नहीं है, क्या नियम आयोग ने बनाए हैं। तो आइए अगर इस क्रम में अगर हम लोग देखें तो ये विज्ञापन अगर देखा जाए संख्या तो आपको यहाँ दिख ही रहा होगा, तेरह बारह दो हज़ार उन्नीस को ये विज्ञापन आया है। फिर ऑनलाइन आवेदन तिथि है तेरह मतलब तेरह दिसंबर 2019 से आवेदन की प्रक्रिया प्रारंभ हुई है और फिर यह तेरह जनवरी 2020 तक आवेदन स्वीकार किए जाएंगे। और शुल्क जमा करने का जो ऑनलाइन परीक्षा शुल्क बैंक में जमा करने की तिथि है वो दस एक दो हज़ार बीस तक है, इसकी तिथि निश्चित है पूरी तरह से। अब प्रश्न उठता है कि और क्या-क्या चीज़ें, तो बहुत सारी चीज़ें आप लोग पहले से पता होगा। तो syllabus के बारे में इसके बाद में हम चर्चा करेंगे, क्या syllabus है, क्या नोट्स है, क्या पढ़ना है, कहाँ से पढ़ना है, कितना पढ़ना है, इन बातों को हम लोग एक तरफ से बाद में पहले पढ़ेंगे। आइए पहले कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को पहले समझते हैं, पढ़ते हैं, देखते हैं, जानते हैं। अब जो सबसे बड़ा सवाल है, बाकी सवाल तो आपको पता है कि आवेदन कैसे करना है, क्या क्या चीज़ें इसमें संभावित चीज़ें लग रही हैं, हाँ इस सब बातों को कैसे फॉर्म आवेदन करना है, इस सब बातों से ज़्यादा सबसे महत्वपूर्ण ये है कि इस बार इसमें अनिवार्य योग्यता क्या है। पहले उस योग्यता के बारे में सबसे पहले हमें चर्चा करना चाहिए और हम प्रयास करेंगे कि योग्यता पर ही सबसे पहले हम चर्चा कर ले कि इसमें क्या-क्या योग्यताएं हैं, कौन-कौन व्यक्ति योग्य है, कौन नहीं है। तो आइए उसी के लिए सबसे पहले हम लोग पोस्टमार्टम करते हैं उसी का। तो आइए यहाँ पे अगर हम योग्यता पढ़ते हैं तो यहाँ पे शैक्षिक अर्हता की बात कही गई। शैक्षिक अर्हता में क्या-क्या चीज़ें हैं, पहले दिखता है आवेदन स्वीकार किए जाने की अंतिम तिथि तक अभ्यर्थियों के पास निम्न अर्हताएं होना आवश्यक है। देखते हैं क्या-क्या अर्हताएं होना आवश्यक है इसमें, और आप लोग भी ध्यान देखिएगा, आपके मन में बहुत सारे मेरे पास कॉल आ रहे हैं कि सर क्या-क्या योग्यताएं हैं, क्या-क्या होगा इसमें। मुख्य परीक्षा भी इसमें आयोजित किया गया है, प्राथमिक परीक्षा पहले प्राइमरी पीटी होगी पीसीएस की तरह, फिर उसके बाद आइए देखते हैं क्या-क्या है। पहला ध्यान से देखिएगा, आपके भी काम का है और यह आपके लिए महत्वपूर्ण भी है, ठीक है। इसमें है भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय से शिक्षा शास्त्र में स्नातक की उपाधि हो, माने किसी भी द्वारा विश्वविद्यालय शिक्षा शास्त्र में स्नातक की उपाधि हो, किसमें, या सरकार द्वारा, किसमें, शिक्षा शास्त्र में, या सरकार द्वारा उसके समकक्ष मान्यता प्राप्त कोई अर्हता, और यदि स्नातक उपाधि शिक्षा शास्त्र में न हो तो राजकीय प्रशिक्षण विद्यालय या अराजकीय बेसिक प्रशिक्षण विद्यालय से रजिस्टर रजिस्ट्रार विभागीय परीक्षाएं। कहने का मतलब एक लाइन में यह कहता है कि वह यूजी पीजी हो किससे, इससे शिक्षा शास्त्र से। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ये यहाँ से मामला आपका नहीं है। मेन जो हम लोग को पढ़ना है वो ये पढ़ना है कि इसकी अंग्रेजी में भी पढ़ेंगे, हिंदी में दोनों हम लोग देखेंगे। यहाँ पे ये है आपका कि देवनागरी लिपि में लिखित हिंदी का कार्यकारी ज्ञान परंतु अन्य बातों के समान होते हुए भी अभ्यर्थियों को अधिमान दिया जाएगा जिनके पास राजकीय, ध्यान दीजिएगा, जिनके पास राजकीय बेसिक प्रशिक्षण विद्यालय से बेसिक शिक्षा में एलटी डिप्लोमा हो या जिनके पास भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय या बोर्ड किसी अन्य राज्य सरकार के शिक्षा विभाग में बेसिक शिक्षा में प्रशिक्षण के किसी विशेष पाठ्यक्रम का प्रमाण पत्र या उपाधि या डिप्लोमा हो। यही प्रश्न है, एक जो छोटा सा टॉपिक आपको देख रहा है वही संशय कर सकता है, और ये है कि उपाधि या डिप्लोमा। ये डिप्लोमा जो शब्द है यही दिखा रहा है क्योंकि जो BTC कोर्स होती है वो डिप्लोमा होती है, वह डिग्री नहीं होती है। लेकिन यहाँ पे उपाधि की बात कर रहा है, डिग्री, डिप्लोमा, साथ में प्रमाण पत्र की बात कर रहा है, और यहाँ पे भी दे रहा है बेसिक शिक्षा में प्रशिक्षण के किसी विशेष पाठ्यक्रम का प्रमाण पत्र होना चाहिए। माने बीएड जो होता है वह क्या है, वह आपका डिग्री होता है, जबकि जो BTC होता है बाद में बदला हुआ नाम जो डीएलएड होता है वह एक डिप्लोमा होता है। लेकिन एक बात स्पष्ट है कि विज्ञापन में यह बात कतई स्पष्ट नहीं हो पाई है कि क्या किसमें केवल बीएड धारी ही आवेदन कर पाएंगे या केवल बीटीएड और BTC बाद में बदला हुआ परिवर्तित नाम डीएलएड, क्या दोनों आवेदन कर पाएंगे? नहीं, इसमें आयोग अभी तक तो मूक है। मान इस विज्ञापन के आधार पर अब हम ये देखते हैं क्या अंग्रेजी में भी कुछ इस तरह से दिया गया है, उसके बाद हम आपको बताते हैं कि वास्तव में क्या होना चाहिए या वास्तव में क्या होगा। अंत में जैसे यहाँ पे भी देखें, यहाँ पे भी देखिए एक शब्दावली और आता है, वो ये शब्दावली आता है कि एल टी डिप्लोमा। देखिए यहाँ पे भी डिप्लोमा शब्द का प्रयोग किया गया, उत्तर प्रदेश द्वारा प्रदत्त एल टी, देख रहे हैं एल टी डिप्लोमा शब्द का यहाँ भी प्रयोग किया गया है, और ये शब्द इस बात की पुष्टि करता है, ये शब्द इस बात की पुष्टि करता है क्या कि कहीं न कहीं डिप्लोमा को भी सम्मिलित किया गया है। माने यह मामला कहीं न कहीं विचाराधीन प्रतीत होती है इसमें BTC और बीएड दोनों के लिए एक अलग शब्दावली का प्रयोग नहीं किया गया। किसके हिसाब से? विज्ञापन के आधार पर, क्योंकि जो BTC या डीएलएड का प्रशिक्षण होता है, दो वर्षीय प्रशिक्षण होता है, यह एक एलिमेंट्री कोर्स होता है, कक्षा एक से लेकर पाँच तक होता है। लेकिन जो एल टी बीएड का कोर्स होता है वह उपाधि होती है, वह उपाधि जूनियर हाई स्कूल के लिए भी एलिजिबल होती है। लेकिन यह एक राज्य की सरकारी पद है, इसलिए इसमें BTC की संभावनाएं कम होती हैं। लेकिन आइए विज्ञापन को इसको अंग्रेजी में देखते हैं, इंग्लिश में इसमें क्या है, इसके विज्ञापन में क्या प्रावधान किया गया है, उस आधार पर हम लोग अन्य बातों को भी स्पष्ट करने का प्रयास करेंगे।
देखिए अगर इसके इंग्लिश में हम आ, देखते हैं तो आइए सबसे पहले एजुकेशन के बारे में देख ले, क्वालिफिकेशन क्या है इसमें, उसके बाद अन्य तथ्यों पे हम लोग चर्चा करेंगे। ठीक है, कहाँ पे गया भैया कैंडिडेट अप्लाई, एक मिनट, आइए इसकी इंग्लिश में भी देखते हैं कि इंग्लिश में भी क्या इसके जो आ, क्या आपका विज्ञापन है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग का जियो, उसमें क्या कहते हैं। यहाँ पे देखिए वो विज्ञापन हम आपके सामने इंग्लिश में हमने उठा लिया है, जहाँ पे है एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात यहाँ पे करते हैं। इसमें देखते हैं क्या क्या प्रोसेस है। यहाँ पे भी देखते हैं, आ, यहाँ पे भी लास्ट लाइन वो कहते हैं, ये देखिए द एल टी सॉरी देखिए the L T diploma of the government training college और the government basic training college awarded by the registrar departmental examination Uttar Pradesh. एक बात तो यहाँ पे स्पष्ट करते हैं, यहाँ पर भी एक शब्दावली हमें छुटकर मिलती है, वो क्या है आपका एलटी डिप्लोमा। ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर भी एलटी डिप्लोमा शब्द की व्याख्या मिलती है। एलटी डिप्लोमा क्या, एलटी डिप्लोमा। फिर आगे देखते हैं, यहाँ पे एक और शब्दावली हमें आगे भी देखते हैं। अगर इस तथ्य को अगर हम और आगे पढ़ें तो और आगे भी देखिए कुछ चीज़ें मिलती हैं, क्योंकि यह बातें ज़्यादा स्पष्ट करनी हो गए कि बीएड के अभ्यर्थी सबसे ज़्यादा इस बात को, बीटीसी के अभ्यर्थी इस बात को लेकर परेशान है दिन कि क्या होगा। देखिए प्रोवाइडेड डाइट अदर, देखिए यहाँ से नहीं आपको हम पढ़ना है, कहाँ से, यहाँ से पढ़ना है। फिर देखिएगा यहाँ पे दिया है the who candidate who process the LT diploma in the basic education in the government basic training college who hold degree in or diploma। देखिए यहां से अगर लाइन देखें तो provided that other things being equal performance shall be given to those candidate who possess LT diploma। देखिएगा ध्यान से, यहाँ पे भी LT diploma in basic education, किसमें, basic education government basic training college are या who hold a degree or diploma, who hold, देखिएगा who hold a degree या डिप्लोमा और सर्टिफिकेट या certificate of any special courses of the training in basic education from any university any board, देख रहे हैं, established by law in the India, माने भारतीय कानून के अनुसार, from the education department of any other state government. देखिए यहाँ पे मतलब कहने का मतलब यहाँ है कि एक बात तो ये स्पष्ट होता है कि यहाँ पे विज्ञापन में कहीं भी पूरी तरह से बीएड शब्द की व्याख्या या कहीं पे BTC या डीएलएड शब्द की व्याख्या नहीं की गई, इसलिए ये कहीं न कहीं एक प्रश्न चिन्ह बन जाता है कि BTC के लिए मान्य होगा या नहीं, लेकिन फिर भी ये बीएड के लिए पूर्णतः मान्य है, यह बात तो हम आपको स्पष्ट कर देना चाहेंगे। दूसरी बात कि एक छोटी सी थिंग कॉमन सेंस जो मैं अपना विचार आपके सामने रख रहा हूं कि BTC के लिए यह भर्ती नहीं हो सकती। कारण क्या है, क्योंकि जो लोक सेवा आयोग के द्वारा जितने भी पद का सृजन किया जाता है उसमें आ, चाहे क्योंकि ये, ये अगर इस पद के बारे में पढ़े, क्योंकि इस बारे में भी आपको जानना जरूरी है, ये कौन सा जो हम लोग पद पढ़ने जा रहे हैं ये पद कौन सा है, इस बात को भी हमें कतई नहीं भूलना है। क्योंकि देखिए Block Education Officer का पद है और यह इस बार उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग इसका आयोजन करा रही है, तो कहीं ना कहीं यह बात विदित या जानने योग्य है कि यहाँ पे एलिमेंट्री कोर्स, क्योंकि मैं एक बार पहले भी बताया था कि जो BTC बाद में बदला हुआ नाम जो डीएलएड है, ये दो वर्षीय प्रशिक्षण जो करते हैं यह एक एलिमेंट्री कोर्स होता है, यह केवल प्राथमिक कक्षा के लिए होता है या पर प्राइमरी के लिए नहीं होता। क्योंकि जो अगर एनसीईटी की जो नई गाइडलाइन आई है उसके अनुसार बीएड धारी एक से लेकर बारह तक के लिए एलिजिबल है, जबकि दो वर्षीय प्रशिक्षण करने वाला जो BTC है वो डिप्लोमा जो कोर्स है वह केवल कक्षा एक से लेकर पांच तक की है, क्योंकि एलिमेंट्री कोर्स है। इस आधार पर एलिमेंट्री कोर्स के आधार पर आप BTC होकर इसमें आवेदन करने के लिए पूरी तरह से पात्र नहीं है। लेकिन फिर भी यह आयोग ने अभी तक पूरी तरह से स्पष्ट नहीं किया है। मैं अपना व्यू आपको रख रहा हूं, लेकिन मैं ये छोटी सी बात आपसे जरूर करना चाहूंगा, फॉर्म आवेदन जरूर करिएगा, क्योंकि फॉर्म आवेदन करने के बाद परीक्षा भी दीजिएगा, क्या पता किस नियम में संशोधन हो एनसीईटी के गाइडलाइन के अनुसार या इस विज्ञापन में किसी प्रकार की कोई यथासंभव बदलाव हो सकता है। इसलिए अपने हाथ पर हाथ रखकर बैठने से अच्छा है कि एक कदम सफलता की तरफ बढ़ाई जाए, या तो सफलता मिलेगी या तो सीख मिलेगा, दोनों में से एक होगा। और सबसे बड़ी बात है, आज का पढ़ा हुआ बाहर नहीं जाएगा, इसलिए आप अपना बेहतर देने के लिए अग्रसर होइएगा। हो सकता है कैन में भी अभी तो आ, अभी हम भी ट्वीट करते हैं और आरटी आरटीआई के माध्यम से इस बात को निकाला जाएगा कि इस शब्दावली की पूर्ण व्याख्या पहले तो आप हमारी लोक सेवा आयोग करे कि क्योंकि उन्होंने बीएड शब्द की और BTC डीएलएड शब्द का किसी प्रकार से अलग से शब्दावली की व्याख्या नहीं की है, इसलिए कहीं न कहीं ये थोड़ा सा विवादास्पद नजर आता है। लेकिन अगर एजुकेशन के लेवल के हिसाब से देखा जाए तो जो उनका प्रशिक्षण होता है वह अपर प्राइमरी के लिए होता है। अगर पीछे उठाकर देखें तो वहां पे इसमें बीएड धारी को ही एलिजिबल माना जाएगा। बाकी होना न होना ये तो प्रकृति के हाथ में, अन्य भविष्य के गर्त में है, लेकिन वर्तमान पे संशय रखकर अन्य प्रकार के प्रश्नों को सराहने से, जवाब देने से बचने से है कि आप पेपर देने के लिए एक बार आप दे, परीक्षा दे। दूसरी जो बातें सामने आ रही हैं कि डीएलएड BTC के लिए जो फॉर्म आवेदन हो रहा है, अभी मैंने आवेदन नहीं किया है, उसमें ऑप्शन नहीं खुलकर आ रहा, तो इससे एक बात और स्पष्ट होता है कहीं ना कहीं यह BTC के लिए भर्ती नहीं प्रक्रिया, लेकिन फिर भी आप आवेदन करिएगा, परीक्षा दीजिएगा, हो सकता है यथासंभव किसी के माध्यम से बाद में इसकी शब्द की व्याख्या हो, तो ऐसा ना हो बाद में अगर एलिजिबल हो जाए तो आप इस उम्मीद में पछताएं कि काश हम भी फॉर्म अप्लाई किए होते या हम भी फॉर्म भरे होते, शायद ये दिन देखना ना पड़ता। इसीलिए और तैयारी की बात है तो तैयारी आप अभी से प्रारंभ कर दीजिए, ये नहीं कि जब परीक्षा आएगी तब हम पढ़ना शुरू करेंगे, क्योंकि सबसे बड़ी बात यह है अगर आप इसकी तैयारी करते हैं तो आगामी भविष्य में होने वाले सुपर टीटी के साथ साथ केबीएस की जो आने वाली भर्ती है उसके लिए भी आप बेहतर तरीके से फाइट करेंगे, बेहतर तरीके से अपनी स्पर्धा करेंगे। और एक बात और हम आपको बताना चाहेंगे कि ये दो, पहले तो इसमें इंटरव्यू हुआ करता था, लेकिन उसे हटा के अब प्राइमरी और मुख्य परीक्षा दो भागों में से डिवाइड कर दिया गया। इनके syllabus के बारे में हम बाद में वीडियो लेकर आएंगे, वहां पे व्याख्या कर लेंगे। अच्छा, कुछ लोगों ने बार बार नोट्स के लिए कमेंट किया था, तो मैं आपको बताना चाहूंगा इसकी नोट्स तैयार होने में भी समय लगेगा, इसलिए अभी नोट्स पर हम कोई फोर्स नहीं करेंगे। लेकिन अगर इसकी अनसॉल्व के साथ साथ इसकी मॉडल पेपर जल्दी आपको हमारे टेलीग्राम पे मिलना शुरू हो जाएगा, जहां पे आप दुर्गेश सर सर्च करके बिना स्पेस दिए टेलीग्राम पे E-Learning With Durgesh से प्राप्त कर सकते हो। दूसरी बात, इसमें जो syllabus आया है वो 120 प्रश्नों की सीरीज है, और 120 प्रश्नों की सीरीज को अगर हम ध्यान से हमने एनालिसिस किया तो एक बात समझ में आया कि इसका जो विषय क्षेत्र है वो प्रीवियस ईयर के पेपर के आधार पर अगर एनालिसिस किया जाए तो करंट अफेयर के साथ साथ अन्य विषयों का एक गहन अध्ययन समझ में आता है। अब एक वीडियो हम इसके बाद लेकर आएंगे कि आपको किताबें कौन सी पढ़नी है, आपको कौन सी मैगजीन पढ़नी है, आपको कौन सी न्यूज़पेपर पढ़नी है, क्योंकि पद संख्या आपकी 309 है और आपकी अभ्यर्थियों की संख्या सबसे ज्यादा है। तो जब हम ऑनलाइन क्लास शुरू करेंगे तो उसके लिए हम मात्र 100 एडमिशन ही कर पाएंगे, क्योंकि हम उन्हीं को अंतिम रूप से चयन कराने के लिए अग्रसर होंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा दाखिला लेकर हमें भीड़ नहीं बढ़ानी है, कम हो, बेहतर हो, सॉलिड हो, स्कोर करना है। और रही बात, आ, मैं दुर्गेश जायसवाल UPSC IAS mains मैंने लिखा है, पहले प्रयास में आप अगर आ, कहीं मुझसे जुड़े होंगे या इस बात को विदित होगा, आप जानते होंगे मेरे पास भी इसका 5 वर्षीय इसका गहन सामान्य अध्ययन का एक लंबा अनुभव है, तो वह अनुभव भी मैं आपके साथ साझा करूंगा। लेकिन एक बात मैं लास्ट में फिर बता दूंगा कि आवेदन सभी लोग करिएगा, आवेदन करिए से मत चूकिएगा। आवेदन के बाद क्या होता है कि प्रथम दृष्टया आपको पता होना चाहिए कि B.Ed मान्य है, कि द्वितीय दृष्टया ये होना चाहिए आपको परीक्षा में सम्मिलित होना है, कि परीक्षा में सम्मिलित होने से आप अपनी योग्यता की परख आप स्वयं कर पाएंगे। क्यों? कारण क्या है कि बहुत सारे लोग हमारे प्रश्न पूछ के, हमारे प्रश्नों का जवाब दे के, हमारे लिखने के तरीके से हमारा मूल्यांकन करते हैं, लेकिन किसी व्यक्ति व्यक्ति विशेष का मूल्यांकन करने का अधिकार नहीं है, क्योंकि हमारे देश में मूल्यांकन करने के लिए परीक्षा आ, सेंटर बनाए जाते हैं जिसमें हमारी आयोग परीक्षा लेती है, तो आपका परीक्षा लेने का अधिकार, आपकी योग्य अयोग्यता ठहराने का अधिकार किसी व्यक्ति को नहीं है। इसलिए आप अपनी परीक्षा परीक्षा हॉल में आयोग के दिशा निर्देश पर उनके पेपर के आधार पर दीजिएगा। यह एक बड़ी भर्ती प्रक्रिया है। बेशक पद संख्या 309 हो, लेकिन इस 309 में बेशक एक बड़े हीरे चुनकर जाएंगे और इन हीरो में आप भी हो सकते हैं, क्योंकि कड़ी मेहनत कड़ी मेहनत और लगन और आत्मविश्वास किसी भी दरवाजे को तोड़ने की या किसी भी ताले को खोलने की सबसे मजबूत कड़ी, सबसे मजबूत चाबी होती है। तो घबराइएगा नहीं, हम आपके साथ हैं, हम आपको पूरी तरह से, क्योंकि आपको एक बात और मैं बता दूं, अगर आप इसकी तैयारी प्रारंभ कर दिए, चाहे BTC हो चाहे B.Ed हो, कारण उसका यह है कि अगर आप इस रेस के मैदान में उतर रहे हैं तो एक बात ध्यान दीजिएगा कि न्यूज़पेपर आज से एनालिसिस करना शुरू कर दीजिएगा, क्योंकि आपको ज्ञात होना चाहिए पिछले चार वर्षों से जब से CSAT आया है, पहले तो यूपीएससी में आया, उसके बाद जब यूपीपीसीएस में CSAT आया तो CSAT आने के बाद एक बात और स्पष्ट हुआ कि एनसीईआरटी के साथ साथ करंट अफेयर का दायरा बढ़ता जा रहा है। और करंट अफेयर जैसे किसी भी शब्दावली को अगर हम करंट से लेते हैं तो उसकी इतिहास, भूगोल, संविधान पूरी व्याख्यात्मक हल निकालती है। इसलिए करंट अफेयर के इर्द गिर्द ही पूरा पेपर सेट होता है। एग्जामिनर जो है वो करंट अफेयर के इर्द गिर्द ही पेपर का संग्रह करता है। उससे भी बड़ी आश्चर्य की बात है, लगभग 25 से 30% प्रश्न करंट अफेयर से सीधे उठा लिए जाते हैं, प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से। दूसरी इकोनॉमिक्स की जो बात करते हैं तो इकोनॉमिक्स के 60 से लेकर 70 परसेंट प्रश्न ऐसे होते हैं जो सीधा करंट अफेयर से रिलेटेड होते हैं, 30% थियरी पे होते हैं। तो करंट अफेयर कहां से मिलेंगे, उसके लिए हम आपको इसके बाद हम वीडियो लेकर आएंगे जहां हम आपको पूरी तरह से स्पष्ट करेंगे कि न्यूज़पेपर कैसे पढ़ना है, कैसे प्रतिदिन उसे नोट डाउन करना है, कैसे अपने आप से इसकी स्वयं नोट्स तैयार करना है। क्योंकि सबसे बड़ी बात यह है कि यूपीएससी की अपने आप में एक बड़ी गहराई होती है। इस गहराई में आज तक कोई डूब नहीं सका। क्योंकि इंटरव्यू हो रहा था, हमारे मित्र से उनसे पूछा गया कि ये बताइए कि आप क्या आपकी तैयारी पूरी हो चुकी है, तो उन्होंने कुछ सोच कर कहा जी नहीं, तैयारी पूरी नहीं हुई है। क्योंकि जिस क्योंकि जवाब बड़ा सटीक था, सोचने योग्य था, क्योंकि कभी भी किसी भी चीज की तैयारी पूरी नहीं हो सकती। जिस रेस के लिए आप लगे हैं, जिस उम्मीद के लिए पढ़ रहे हैं, अगर वो सफल हो जाते हैं, इसकी मतलब उस रेस में आपने पूर्ण कर ली। रही बात तैयारी की, तो तैयारी कभी जिंदगी में पूर्ण नहीं होती। लेकिन सबसे बड़ी बात है syllabus जो मैंने खंगाला है, इसके बाद हम वीडियो लेकर आएंगे, उसमें एनसीईआरटी का वर्चस्व है, वर्चस्व था, वर्चस्व रहेगा। इसलिए एनसीईआरटी पढ़ने के बाद मैं कुछ ऑथेंटिक किताबों के नाम बताऊंगा, उस ऑथेंटिक किताबों के बाद पढ़ लीजिए। पढ़ने के लिए बहुत कुछ है, लेकिन यह मानने मामला यह रखता है कि क्या क्या नहीं पढ़ना है, तब आप सफलता के और करीब पहुंच सकते हैं। आप अन्य लोगों के साथ पढ़ सकते हैं, अन्य लोगों की वीडियो देख सकते हैं, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन एक बार E-Learning With Durgesh, Durgesh sir की मतलब अर्थात मेरे सर कहना आपके लिए छोटी मुंह बड़ी बात होगी, लेकिन एक अनुभव सबसे बड़ा अध्यापक होता है जो स्वयं इस परीक्षा में प्रतिभागी हो और पहली बार मेंस लिख कर यूपीएससी का, बाद में सफलता न लगी अलग बात है। तो वो मेरे लिए और आपके लिए एक बड़ी बात है, एक बड़ा चैलेंज होता है। तो आप अगर मेरे साथ जुड़ेंगे, हो सकता है मेरा अनुभव कहीं ना कहीं आपके साथ आ जाए। कारण यह है कि दूध की बिल्ली जली बिल्ली मट्ठा फूक फूक कर पीती है। मुझे ये पता है मेरी कमियां कहाँ कहाँ थी जहां मैं असफल हुआ, इसलिए मेरी असफलता की जो आ, कारण था वो आपके सफलता में हो सकता है दो कदम आगे बढ़ाए, क्योंकि मुझे ये बात पता है, ये ये करता तो शायद सफल होता, ये ये किया इसलिए सफल नहीं हुआ। तो वो सारी चीजें भी आपको ध्यान से पढ़नी है। और एक बात है कि आयोग का पेपर कैसा आएगा, कैसे आपको पढ़नी है, तो अभी से न्यूज़पेपर खंगालना शुरू कर दीजिएगा। नोट्स आपको उपलब्ध होगा, लेकिन थोड़ा समय लगेगा। कारण क्या है, इसका syllabus देखने में छोटा लेकिन बहुत ही विस्तृत syllabus है, बहुत ही बड़ा syllabus है, इसलिए इसकी एक ही नोट्स उपलब्ध कराना बहुत ही मुश्किल है। लेकिन मैं प्रयास करूंगा कि मैं इसके नोट्स को कम में समेट दूं और इसके लिए मैं प्रयासरत भी हूं और आगे भी रहूंगा। लेकिन तब तक के लिए आप लोग आ, हमारे साथ जुड़े रहिए और आप लोग भी अपना बेहतर देते रहिए। और हम जल्दी आपके लिए एनसीईआरटी की सीरीज शुरू करने जा रहे हैं, क्योंकि एनसीईआरटी सबसे प्रमुख रामबाण है जिसे आप इसको भेज सकते हैं। एनसीईआरटी की चार सब्जेक्ट के साथ साथ आपको करंट अफेयर एनालिसिस जो होगी वो भी हम करेंगे और इसके लिए हम सीरीज शुरू करने जा रहे हैं, क्योंकि इस परीक्षा की तैयारी करने से आपके कई राह आसान हो जाएंगे। कारण क्या है, केबीएस आ रहा है भावी आगे आपको पता भी है, उसके साथ साथ आगामी परीक्षा सुपर टेट, तो जीएस का कॉन्सेप्ट, मैथमेटिक्स कॉन्सेप्ट, रीजनिंग का कॉन्सेप्ट, हिंदी का कॉन्सेप्ट, ये सारे कॉन्सेप्ट आपके क्लियर रहेंगे। तो आपको ही पता होगा पढ़ाई कभी गाली नहीं देती, चाहे BTC हो चाहे B.Ed हो, कोई भी अभ्यर्थी हो, क्योंकि पढ़ा हुआ ज्ञान कभी बाहर नहीं जाता। इसलिए आप पूरे मनोयोग के साथ अपना सबसे बेहतर दे, फिर होना ना होना वो तो ऊपर वाले के हाथ में, पहले से सोच ले तो ये तो बुरी बात है, क्योंकि आप रेस के घोड़े हैं और रेस के घोड़े रेस में अच्छे लगते हैं, खेत में अच्छे नहीं लगते। इसलिए अभी भी समय है, आप अपनी तैयारी, जरूरी नहीं है कि आपको किसी अच्छे नोट्स हो, अच्छे ऑनलाइन कोचिंग, कुछ भी नहीं है, आप अपने से स्वतः मेहनत करके आप बेहतर प्रदर्शन कर सकते हैं। क्योंकि मैं सेल्फ स्टडी करके थोड़े सहयोग के साथ मैं यूपीएससी आईएएस पहली बार में लिखा, मैं जौनपुर जनपद का हूं और आपको ही पता है हमारे जनपद को जब नेट पे डालेंगे तो एक एक गांव माधोपट्टी से सैंतालीस सैंतालीस ऑफिसर आईएएस आईपीएस अधिकारी हुए हैं। तो वह गांव है जहां के लोग पूरे देश में प्रशासन में फैले हुए हैं, जहां पे जज का पूरे जज की एक गांव ऐसा जहां पूरे जज ही जज हैं। तो कहीं ना कहीं आ, उस मिट्टी के कुछ तो कण की जो सुगंध है आप तक पहुंचेगा, क्योंकि आप भी जानते होंगे इस प्रदेश की मिट्टी में कुछ तो ऐसा है जो इतिहास रचने के लिए मजबूर करता है। तो आप क्यों पीछे, आप भी अपना बेहतर दीजिए, स्वयं को जानिए, स्वयं को पहचानिए। ये भूल जाइएगा कि पता नहीं मेरा होगा कि नहीं होगा, पता नहीं मेरा होगा या नहीं होगा। कम से कम इस पेपर के बहाने आप तो पढ़ेंगे, और पढ़ा हुआ ज्ञान मैं बार बार बताऊंगा कभी बाहर नहीं जाता, आपके अंदर योग्यता की परख को रखता है। दूसरी बात मैं आपको बताना भूल गया कि एक सहायक अध्यापक के और आ, ये जो आपका Block Education Officer का पद है बीईओ का, इसके जो ग्रेड पे जो वेतन है, वेतन में कोई विशेष अंतर नहीं है, इसलिए घबराइएगा नहीं कि मुझे अब मैं ऑफिसर नहीं बन पाया, मैं तो सहायक अध्यापक बन गया। लेकिन हाँ, पद की गरिमा होती है, व्यक्ति की गरिमा नहीं, पद की गरिमा होती है। तो पद की गरिमा के लिए बेहतर पोस्ट है, आप पढ़ते रहिएगा, अपना बेस्ट दीजिएगा, आवेदन जरूर करिएगा, एक दो चार दिन इंतजार करके आवेदन करिएगा, बाईस के बाद आवेदन करिएगा, तब तक हम इसकी और एनालिसिस कर लेंगे। और हमारे यहाँ इसकी ऑनलाइन क्लास भी पूरी तरह से प्रारंभ हो रही है, और जिसमें E-Learning With Durgesh की पूरी टीम अपना बेहतर लेकर आपके सामने आ रही है। यदि आपको लगता है कि नहीं मेरे साथ जुड़कर पढ़ सकते तो ही आपका मोस्ट वेलकम है, नहीं तो आप स्वतंत्र हैं, क्योंकि आपकी कैरियर सबसे बड़ी हथियार आपके लिए। इसका चयन करते समय एक अध्यापक और अपने आप में एक ऑफिसरी गरिमा खोजते हुए इस तथ्यों तक जाइएगा कि कौन बेहतर, कहां से आपको बेहतर मटेरियल मिल सकता है, क्योंकि मैं एक अभ्यर्थी हूं और जहां पे एक अभ्यर्थी होगा वही बेहतर कंटेंट, वही बेहतर मैटर उपलब्ध करा पाएगा। कारण यह है कि अगर मैं 20 साल से 10 साल से कोई परीक्षा नहीं दिया हूं तो मुझे परीक्षाओं का अनुभव नहीं है। जब अनुभव नहीं है तो फिर मैं कैसे पढ़ाऊंगा? इसका मतलब मैं पुराना ज्ञान रटा रटाया इतिहास, भूगोल, पर्यावरण पढ़ाऊंगा, इकोनॉमी पढ़ाऊंगा, लेकिन ऐसा नहीं है। पेपर का पैटर्न बदल रहा है। जो नए अभ्यर्थी आ रहे हैं उन्हें यह बात पता है कि अब प्रश्न पूछने का तरीका बदल रहा है, प्रश्न के तथ्य बदल रहे हैं और प्रश्न का पूछने का जो विकल्प सेट करने का वो सब बदल रहा है। इसलिए हो सकता है आपको E-Learning With Durgesh आपको इस मामले में मददगार साबित हो कि हमारी जो युवा टीम है वह खुद एक अभ्यर्थी है और एक ऐसी अभ्यर्थी है जो चंद नंबरों से, चंद कमियों की वजह से आज असफल है, वरना हम भी कहीं अपनी इबादत कहीं और लिखते होते। खैर, मैं सफल हूं, इस बात से ज्यादा खुशी होगी जब आप सफल होकर मेरे साथ आएंगे। इसलिए जब मैं ऑनलाइन क्लास शुरू करूंगा तो केवल केवल 100 अभ्यर्थी का ही मैं प्रवेश दे पाऊंगा, उससे ज्यादा मैं नहीं दे पाऊंगा। उन 100 हीरो में से मुझे चुनकर निकालने, क्योंकि 100 को 100 अगर सफल बना लिया तब मैं बेहतर पढ़ाया, अगर नहीं सफल बना पाया तो मैं बेहतर नहीं पढ़ाया। उसके अलावा मैं एडमिशन नहीं कर पाऊंगा। उसके अलावा आप कहीं अन्य जगह जाकर दाखिला लेकर आप पढ़ सकते हैं। syllabus लंबा है, syllabus बड़ा है, इसमें साइंस के साथ साथ अन्य सभी चीजें जुड़ी हुई हैं। तो मैं आपको एक बेहतर वीडियो बनाऊंगा जहां पे मैं आपको ये बताऊंगा कि इसमें कैसे स्कोर कर सकते हैं, क्या-क्या पढ़ना है, कहां से पढ़ना है, थोड़ा सा बुक के चयन कैसे करना है। मार्केट में बहुत सारी किताबें भी आना शुरू हो जाएंगी, लेकिन उन किताब से बचिएगा, मैटर ऑथेंटिक यूज करिएगा। फिर हम बताएंगे कि कैसे आपको इतिहास फतह करनी है। अब ये मत कहिएगा छोटी मुंह बड़ी बात, बस ये देखिएगा कि अनुभव सबसे बड़ा अध्यापक होता है, चाहे जो हो। मेरी उम्र कम है, उम्र पे मत जाइएगा। बस 21 साल की उम्र में सैफई, आ, क्या नाम उसका, सफल क्या नाम है, आईपीएस हुआ, मुझे उसका नाम नहीं आ रहा है, गुजरात का। तो ये कहना बड़ी बात नहीं है कि उम्र क्या है, उम्र से मत जाइएगा, कंटेंट पे जाइएगा, पढ़ाने का तरीका देखिएगा। मेरा ज्योग्राफी में ऑप्शनल आईएएस का मेंस ज्योग्राफी था, तो ज्योग्राफी मैं कैसा पढ़ाता हूँ उस ज्यादा उस बात मायने रखती है कि मेरे द्वारा पढ़ाए गए ज्योग्राफी से प्रश्न आपके गलत नहीं होंगे, वो बात मायने रखती है। कॉन्स्टिट्यूशन मेरा फेवरेट सब्जेक्ट है, मैं इसकी एसटी लेकर आपके सामने जल्दी आ रहा हूं। और साथ ही साथ आपको शायद जानकर बड़ी हैरानी होगी, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमी, मैथमेटिक्स, ये चार सब्जेक्ट मेरे पसंदीदा सब्जेक्ट में से एक हैं। और आप पढ़ाते हुए भी मुझे इस बात को गौर किया होगा, इन सभी सब्जेक्ट को जब मैं पढ़ाता हूँ तो मैं कभी किताब का सहारा नहीं लेता। इस बात से कहीं ना कहीं ये घमंड तो नहीं है, ये मेरे लिए गर्व की बात है कि हमने इतना मेहनत किया है। माने जब लोग दीपावली, दशहरा छुट्टियां मनाते थे तो मैं उसमें अध्ययन अध्यापन करता था। जब लोग तीसरी दुनिया में जीते थे तब मैं 10 बाई 10 कमरे में और उन किताबों के सहारे, जैसे बिपिन चंद्रा नाम आपने सुना होगा, स्पेक्ट्रम इतिहास के मामले में, पांडे जी, इन सभी को हम निचोड़ते थे। और भूगोल की बात करें तो राइटरों के नाम कम पढ़ाएंगे, इतनी किताबों खंगाला है, तब जाके आज हम आपके सामने खड़े होकर बोल पाते हैं, खड़े होकर पढ़ा पाते हैं। ये मेरे लिए गर्व की बात है। बहुत सारे यूट्यूबर, कहना तो नहीं चाहिए, वो स्क्रीनशॉट रिकॉर्डिंग से पढ़ाते हैं, माने उसमें लिखा रहता है पर्चा टाइप का, उससे पढ़ाते रहते, आगे बढ़ाते रहते, या ऐसा नहीं हो पाया तो जितने टॉपिक लिख कर आते उतने पढ़ाते। लेकिन आप जब पढ़ाते हैं, मैं पढ़ाता हूँ, तो आपने इस बात को जरूर गौर किया होगा कि हम लोग बोर्ड पे खड़े हो जाते हैं तब तक पढ़ाते हैं जब तक टॉपिक या टाइम न खत्म हो जाए। इसलिए कहीं ना कहीं अनुभव सबसे बड़ी बात है। आप क्या सोचते हैं मेरे बारे में मायने नहीं रखता, लेकिन मैं यही चाहूँगा जिस प्रकार मैंने मेहनत की उस प्रकार आप भी मेहनत करिएगा। बस ये सोचिएगा कि अगर हम आज मेहनत नहीं करेंगे तो एक मॉल में काम करने वाला व्यक्ति जो सात हजार रुपये पर मंथ पाता है बेचारा, हमारे यहाँ वो बारह घंटे ड्यूटी करता, बिना कुर्सी भी नहीं मिलती बैठने के लिए, तो हम ये मान के चलते हैं कि हम भी उस जिंदगी से तो बेहतर है अपनी जिंदगी का दस घंटा अगर आप पढ़ने पर लगाएंगे तो मैं यकीन मानिए तीन महीने बाद अपने आप में एक अधिकारी महसूस करेंगे। जब यहाँ से महसूस करना शुरू कर देंगे तो उससे ज्यादा पद की गरिमा यहाँ से निकलती है। जब यहाँ से निकल जाएगी तो कोई माइकलाल आपको पीछे नहीं कर सकता। इसलिए अभी भी समय है, अपना बेहतर दीजिएगा, आवेदन जरूर करिएगा। होना ना होना ऊपर वाले के हाथ में, लेकिन अभी से सोच लेना ये गलत बात है। इसलिए इस बात को आप भली बात गांठ ली बांध लीजिएगा और आवेदन करिएगा। आवेदन करना, अगर आप बीएड धारी है तो आवेदन करना शुरू कर दीजिए। अगर BTC डीएलएड है तो इंतजार करिएगा, कुछ दिन बाद हम इस पे अभी थोड़ा सा परेशान है अन्य परीक्षाओं में, वहां से फ्री होते हैं, फिर इस पे हम डायरेक्ट हम बात करते हैं, ट्वीट करते हैं और आप भी ट्वीट करिएगा आयोग को और आरटीआई लीजिएगा, हम भी आरटीआई लेते हैं, देखते हैं क्या मिलता है इस डिप्लोमा की, क्या थियरी है, क्या चीजें निकल कर बाहर आती है। लेकिन फिर भी आपको मेरी तरफ से अग्रिम शुभकामनाएं। एक बात, अफवाहों के चक्कर में ना पड़ेगा, अभी से पढ़ना शुरू कर दीजिए। छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह इन चार कक्षाओं की एनसीईआरटी रट्टा मार दीजिए, पूरा नोच डालिए, पूरा पढ़ डालिए। अगर आप नहीं पढ़ते तो मैं सीरीज लेकर आ रहा हूं जल्दी आपके बीच, क्योंकि मुझे पता है एनसीईआरटी इसकी सबसे आखिरी और बेहतर ताला है जिससे आप इस मंजिल को आसानी से फतह कर सकते हैं, क्योंकि मेरे पास एक बड़ा अनुभव है। मार्केट किताबें बाद में पढ़िएगा, पहला बेसिक जरूरी है और बेसिक के लिए एनसीईआरटी बेस्ट किताब है। एनसीईआरटी के नोट्स मेरे पास पड़े हैं, मैं उपलब्ध करा दूंगा, लेकिन मैं ये चाहूंगा कि इस बार नोट्स आप स्वयं बनाएं, मैं आपकी पूरी मदद करूंगा कि नोट्स कैसे बनते हैं, मैं आपके लिए क्लासेस लेकर आऊंगा। बस आप साथ रहें, अपना बेहतर दें, बाकी सफलता तो आपके गुलाम जरूर होगी। लेकिन सबसे पहले दस घंटे कुर्सी पर बैठना तो सीखिए, और जिस दिन आप बैठना सीख गए उस दिन सफलता से कोई माई कलाल रोक नहीं सकता। इसी के साथ आप सभी को अग्रिम शुभकामनाएं। आप आवेदन जरूर करिएगा, अपने सभी साथियों को बताइएगा। आवेदन करने के बाद यह विचार किया जाए कि होना ना होना क्या है, पहले तो परीक्षा दी जाए। बहुत सारे पैसे हम उड़ा देते हैं, इधर से उधर कर देते हैं, लेकिन सौ एक सौ पच्चीस रुपए आवेदन शुल्क अगर है तो आवेदन करके परीक्षा देने में क्या जाता है, और तैयारी इसी बहाने हो जाएगी और वह तैयारी आपके जीवन पर्यंत चलेगी, क्योंकि आप जानते हैं अधिगम क्या है, अधिगम क्या है? कमेंट करके जवाब दीजिएगा। अधिगम क्या है तो आप अपना बेहतर दीजिएगा। E-Learning With Durgesh आपके साथ था, है और रहेगा, और उम्मीद करते हैं कि आप हमारी बात से संतुष्ट होंगे और आज से अपना बेहतर देना शुरू करेंगे। बेस्ट ऑफ लक। जय हिंद, जय भारत।